Good morning, good afternoon, good evening everyone. <clears throat> I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। बच्चे ध्यान दीजिएगा, आज अपन अपना one of the least important topic discuss करने वाले हैं जिसका नाम है income which do not form part of total income. इस income which do not form part of total income का एक और नाम जो मार्केट में चलता है जिसका नाम है एग्जेम्प्ट income. तो मैं इस, अगर एग्जेम्प्ट income बोलूँ आप समझ जाइएगा मैं इस चैप्टर की बात कर रहा हूँ। अब बच्चे ध्यान दीजिएगा, सेक्शन टेन वन, सेक्शन 10(1 बोलता है agriculture income in India is fully exempt. अच्छा, एग्रीकल्चर income के बारे में आपको क्या पता होना चाहिए? कल मैंने बेसिक, कल नहीं, मैंने आपको बेसिक जब भी रिवाइज करवाया था Tax Booster 4.0 के अंदर, तो मैंने आपको बताया था एग्रीकल्चर income के बारे में। मैंने आपको एक छोटी सी बात बताई थी कि भैया अगर किसी पर्सन की सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर income है तो वो पूरी की पूरी income क्या होने वाली है, एग्जेम्प्ट। लेकिन अगर एग्रीकल्चर income के अलावा, ध्यान दीजिएगा, अगर सिर्फ और सिर्फ मेरी एग्रीकल्चर income है तो पूरी की पूरी क्या होने वाली है, एग्जेम्प्ट। लेकिन अगर आपकी एग्रीकल्चर income भी है और नॉर्मल income भी है तो सरकार बोलती है चेक करिए कि आपकी एग्रीकल्चर income 5000 से ज्यादा है। अगर आपकी एग्रीकल्चर income 5000 से ज्यादा है और आपकी अदर वाली income 2.5 लाख, 3 लाख, 5 लाख से ज्यादा है तो आपको टैक्स वैसे कैलकुलेट करना होता है जो मैंने आपको बेसिक के अंदर केस नंबर 2 में सिखाया था in case of agriculture income. वापस से सुन लीजिए, अगर किसी पर्सन की सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर income है तो पूरी की पूरी income क्या है, एग्जेम्प्ट। लेकिन अगर किसी पर्सन की 5000 से ज्यादा एग्रीकल्चर income है और अदर income 2.5 लाख, 3 लाख, 5 लाख से ज्यादा है तो जिस पर्सन के साथ, जिस पर्सन की 5000 से ज्यादा एग्रीकल्चर income है और अदर income 2.5 लाख, 3 लाख, 5 लाख से ज्यादा होती है वो केस नंबर 2 के अंदर आता है। और जो केस नंबर 2 के, आता, के अंदर आता है उसका कैलकुलेशन स्पेशल तरीके से किया जाता है जो मोदी जी ने आपको सिखाया था बेसिक के अंदर। चलिए अब मैं income टैक्स के अंदर आपके सामने सेक्शन 10(1 की बात करने वाला हूं। सेक्शन 10(1 बोलता है agriculture income in India is fully exempt. Mark my word, agriculture income in India is exempt. मतलब एग्रीकल्चर income अगर आप पाकिस्तान में जाके कमाओगे तो एग्जेम्प्ट नहीं होगा, मलेशिया में जाके कमाओगे एग्जेम्प्ट नहीं होगा। एग्रीकल्चर income आप कहां पर कमाओगे, इंडिया के अंदर कमाओगे तो वो एग्जेम्प्ट होगा। Sir what is agriculture income? बेटा एग्रीकल्चर income बहुत सिंपल है। अगर आपने अपनी जो जमीन है वो एग्रीकल्चर पर्पस के लिए किराए पर दी है या फिर आपने एग्रीकल्चर जमीन पर कोई प्रोडक्ट उगाया है, जैसे कि टमाटर है, जैसे कि भैया कोई भी सब्जी वगैरह है, वो सारी चीजें, तो उन चीजों को बेचकर जो आपने पैसा कमाया है वो भी कौन सी income है, एग्रीकल्चर income. या फिर आपके खेत पर कोई हाउस है जिसको आप स्टोर हाउस की तरह यूज करते हो, अगर आपने इसको किराए पर देके पैसा कमाया तो वो भी कौन सी income है, एग्रीकल्चर income. या फिर आपकी कोई नर्सरी है, नर्सरी मतलब जहां पर फूल वगैरह का वो काम होता है, तो भैया अगर कोई नर्सरी वगैरह है तो वो भी कौन सी income मानी जाएगी, एग्रीकल्चर income. लेकिन दो तीन चीजें जैसे dairy farming, dairy farming normally agriculture मानी जाती है, income टैक्स में नहीं मानी जाएगी। Dairy farming, breeding, live stock वगैरह ये सब एग्रीकल्चर एक्टिविटीज नहीं मानी जाएंगी। ठीक है, तो मैंने आपको एग्रीकल्चर income की डेफिनेशन बताई। मैंने उसमें क्या बताया आपको कि जब भैया आप अपनी ज़मीन को किराए पर दोगे एग्रीकल्चर करने के लिए तो वो एग्रीकल्चर income मानी जाएगी। अगर मेरी ज़मीन पे शाहरुख खान आके डांस कर रहा है, ऐसे ऐसे करके पोज दे रहा है, अलग अलग भग भग के काजल भक्ति चली जा रही है एंड सोन, अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो भैया उसको एग्रीकल्चर income नहीं माना जाएगा। एग्रीकल्चर income जब माना जाएगा जब ज़मीन को एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए किराए से दिया है। अगर आप एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बेचते हो, अगर आपने टमाटर बेचे, सब्जी बेची या कोई भी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बेच के पैसा कमाया तो एग्रीकल्चर income है। अगर आपका एग्रीकल्चर लैंड पर कोई कोई घर वगैरह है जिसको आप किराए पर दे रहे हो फॉर एग्रीकल्चर पर्पज, तो वो भी क्या माना जाएगा, एग्रीकल्चर income. अगर नर्सरी से पैसा कमाओगे तो वो भी क्या मानी जाएगी, एग्रीकल्चर income. अब बेटा एग्रीकल्चर income के केस में एक रूल 7 है जो इंपॉर्टेंट है। वैसे ये पूरा चैप्टर लेस इंपॉर्टेंट है, लेकिन रूल 7 देखिएगा अच्छे से।
Rule seven, sale of agriculture produce. बेटा एग्रीकल्चर प्रोड्यूस हम इमेजिन करते हैं, हम इमेजिन करते हैं यार, चलो हम इमेजिन करते हैं बेटा टोमेटो, टमाटर, ठीक है, टमाटर। तो बच्चे ध्यान सुनिएगा, आपने टमाटर उगाए, अच्छा पूरे के पूरे टमाटर, देखो टमाटर जब आप बेचोगे ना तो दो तरीके से बेच सकते हो, sale in raw form, sale after process. Sale in raw का फॉर्म, सेल इन रो फॉर्म का मतलब है कि टमाटर को आपने टमाटर के फॉर्म में बेच दिया। अगर टमाटर को आप टमाटर के फॉर्म में बेच दोगे तो पूरी की पूरी जो INCOME होने वाली है ना टमाटर को बेचने से, वो क्या होने वाली है, एग्रीकल्चर INCOME. ध्यान सुनिएगा, अगर टमाटर को टमाटर के फॉर्म में बेच दिया तो हम बोलेंगे sale as such. As such मतलब आपने कुछ भी नहीं करा, एज सच बेच दिया। तो एज सच अगर बेचोगे तो पूरी की पूरी income agriculture income. Sir after process क्या होता है बेटा, टोमेटो पे आपने कोई ना कोई प्रोसेस कर दिया, जैसे आपने टोमेटो से टोमेटो केचप बना दिया, प्रोसेस करने के बाद आपने उसका क्या बना दिया है, केचप। बेटा आपने उसका क्या बना दिया है, केचप। तो ध्यान दीजिएगा, अब सरकार पता है क्या बोल रही है, सरकार बोल रही है आफ्टर प्रोसेस। एक सेकंड, क्या टमाटर की शक्ल इतनी बुरी थी कि उसको टमाटर के फॉर्म में नहीं बेचा जा सकता था? नहीं, टमाटर टमाटर की शक्ल में भी बिकता है। तो क्या केचप बनाना जरूरी था? बिल्कुल जरूरी नहीं था। केचप बनाना आपका एक ऑप्शनल काम था। ध्यान दीजिएगा, सरकार पता है क्या बोल रही है, सरकार बोल रही है अगर आप आफ्टर प्रोसेस बेचोगे, अगर आफ्टर प्रोसेस मतलब टमाटर को टमाटर के फॉर्म में नहीं बेचोगे, केचप बना के बेचोगे, तो बस एक चीज आंसर करिएगा, एग्जाम्पल टमाटर का लिया है, आप सारे एग्जाम्पल अपने दिमाग में होना चाहिए। एक चीज बस आंसर करिएगा, क्या वो प्रोसेस कंपलसरी फॉर सेल है? क्या टमाटर से टमाटर के, का केचप बनाना जरूरी है बेचने के लिए? नहीं नहीं, आप टमाटर भी बेच सकते थे, आपको केचप बनाने की जरूरत नहीं थी। तो प्रोसेस कंपलसरी फॉर सेल थोड़ी है, प्रोसेस कौन सा है यार, ऑप्शनल फॉर सेल। अगर प्रोसेस कंपलसरी फॉर सेल होगा तो कुछ और होगा, प्रोसेस ऑप्शनल फॉर सेल होगा तो कुछ और होगा। सरकार बोल रही है अगर प्रोसेस कंपलसरी फॉर सेल है तो पूरी की पूरी INCOME कौन सी मान लेंगे, एग्रीकल्चर INCOME. बेटा अगर वो एग्रीकल्चर INCOME हो गई तो आपको बेनिफिट है। तो अगर आपने एज सच रो फॉर्म में बेच दिया तो पूरी की पूरी एग्रीकल्चर INCOME. अगर आपने प्रोसेस के बाद बेचा, केचप बनाकर बेचा, तो सरकार आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन पूछ रही है, क्या वो प्रोसेस कंपलसरी था या आपने मर्जी से किया है? अगर वो कंपलसरी था तो सरकार वापस से आपको फायदा दे रही है कि पूरी की पूरी INCOME एग्रीकल्चर मानी जाएगी। लेकिन अगर आपने ऑप्शनल प्रोसेस कर दिया, ऑप्शनल प्रोसेस कर दिया तो सरकार बोल रही है कुछ INCOME एग्रीकल्चर मानी जाएगी और कुछ INCOME Business मानी जाएगी। अब देखिएगा बेटा एग्रीकल्चर INCOME क्या मानी जाएगी, बहुत ईजी है इसको कैलकुलेट करना। सरकार बोल रही है जो भी आपकी fair market value of agriculture product है आफ्टर बिफोर फर्दर प्रोसेस, मतलब fair market value of agriculture product, टमाटर की फेयर मार्केट वैल्यू, ध्यान दीजिएगा बेटा किसकी value, fair market value of टमाटर, फेयर मार्केट वैल्यू ऑफ टमाटर जो भी होगी। सर फेयर मार्केट वैल्यू क्यों ले रहे हैं, सेलिंग प्राइस क्यों नहीं ले रहे हैं? बेटा आपने बेची थोड़ी है, आप बेचते तो कितने की बिकते वो टमाटर, वो ले लीजिए और उसमें से माइनस कर लीजिए जो उनको उगाने का खर्चा आया होगा, जितना पैसा बच जाएगा वो आपकी क्या मानी जाएगी, एग्रीकल्चर INCOME. और एग्रीकल्चर INCOME मान ली गई है मतलब आपकी एग्जेम्प्ट हो जाएगी, इंडिया में होगी तो एग्रीकल्चर INCOME इन इंडिया आपकी क्या होने वाली है, एग्जेम्प्ट। बेटा ध्यान दीजिएगा, आपने प्रोसेस करा है और प्रोसेस आपने ऑप्शनल करा है, सरकार चाहती तो पूरा टैक्स लगा देती, लेकिन क्योंकि किसान से रिलेटेड कोई बात है इसलिए सरकार ने यहाँ पर भी फायदा दिया। और सरकार ने पता है क्या बोला, हम एक पोर्शन तक तो एग्रीकल्चर ही मानेंगे, उसके ऊपर वाले पोर्शन को पीजीबीपी मानेंगे। तो वो जो एक पोर्शन एग्रीकल्चर मानेंगे ना, उसको निकालने का सरकार ने एक बहुत सिंपल सा तरीका बता दिया कि आप मान लीजिए कि टमाटर बेच दिए, आपने बेचे नहीं है टमाटर, आपने किसान ने टमाटर उगाए, और वही उस पर काम कर रहा है। लेकिन सरकार बोल रही है आप मान लीजिए किसान ने वो टमाटर बेच दिए किसी फैक्ट्री वाले को, तो अगर बेच दिए तो कितने में बेचे होंगे, जितना उस दिन मार्केट पे रेट चल रहा होगा, तो fair market value of agriculture produce ले लीजिए और माइनस कर दीजिए टमाटर उगाने का जो खर्चा आया हो, जितना बच जाएगा वो आपकी क्या मानी जाएगी, एग्रीकल्चर इनकम। मतलब पता है किसान के पर्सपेक्टिव से सरकार बोल रही है आप सेल मान लीजिए कि आपने टमाटर बेच दिए और इधर बेटा आपकी फैक्ट्री, क्योंकि बिजनेस जो हो रहा है ना, जो प्रोसेसिंग होती है वो फैक्ट्री के अंदर होती है, तो आपकी जो फैक्ट्री है वहां पर मान लीजिए कि आपने टमाटर खरीदे हैं, तो बेटा ध्यान सुनना, अच्छा फैक्ट्री में आप टमाटर नहीं बेचोगे, फैक्ट्री में आप केचप बेचने वाले हो, तो जो भी फाइनल प्रोडक्ट होगा केचप वगैरह उसकी सेलिंग प्राइस ले लीजिए, इसमें से माइनस कर लीजिए वो चीज, वो चीज जो आपने यहां पर, इधर ध्यान दीजिएगा, यहां पर आपकी फेयर मार्केट वैल्यू ऑफ टमाटर एग्रीकल्चर इनकम का ग्रोस जो फिगर था ना, वहां यहां पर परचेज का फिगर बनेगा। बेटा सिंपल सी बात है, यहां पर टमाटर को सेल करना माना गया था, यहां पर उन्हीं टमाटर को परचेज माना जा रहा है कि आपने उन्हें परचेज किया। देखो हूं मैं एक ही इंसान मिस्टर माज, लेकिन जब मैं किसान वाली बात कर रहा हूं तो वो मेरे मेरे ही एक हाथ से दूसरे हाथ, तो बोला है कि मैंने ही अपने आप को बेच दिया और जितना बेच दिया, जितने में बेच दिया वगैरह, उतनी एग्रीकल्चर इनकम। और अगर मैंने प्रोसेस करके फाइनल प्रोडक्ट बेचा तो उसमें से एक पोर्शन तो एग्रीकल्चर इनकम में ऑलरेडी जा चुका है, उतने को माइनस कर दो। और एक और चीज माइनस कर दो यार, टमाटर से टमाटो केचप ऐसी मन से थोड़ी बन जाता है, एक फर्दर प्रोसेसिंग कॉस्ट आपको इनकर करनी पड़ती है, जैसे ही वो कॉस्ट आप इनकर कर दोगे वो भी माइनस कर दो तो आपका क्या आ जाएगा, पीजीबीपी। ध्यान दीजिएगा बहुत सिंपल है, एक बार वापस से बता देता हूँ, सिंपल ध्यान दीजिएगा। मैंने आपसे क्या बोला, रूल सेवन एग्रीकल्चर इनकम के केस में बेटा ध्यान देना, ये वाला रूल एप्लीकेबल होगा कि अगर आपने एग्रीकल्चर इनकम आप दो टाइप से बेच सकते हो, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस आप दो टाइप से बेच सकते हो, आप रो फॉर्म में बेच सकते हो, रो फॉर्म मतलब एज सच, एज सच मतलब टमाटर को टमाटर के फॉर्म में बेच दिया, पूरी की पूरी एग्रीकल्चर इनकम दिमाग ही नहीं लगाना। सर अगर रो फॉर्म में नहीं बेचा, बेटा रो फॉर्म में नहीं बेचा मतलब आपने कोई ना कोई बिजनेस प्रोसेस उस पर कर कर उसको बेचा है, जैसे टोमेटो से आपने टोमेटो केचप बनाया। सरकार अब आपसे एक छोटी सी चीज पूछ रही है, चेक करके बताइए क्या वो जो प्रोसेस आपने किया वो कंपलसरी है ऑप्शनल है। अगर कंपलसरी है तो हम आपके साथ खड़े हैं, हम बोल देंगे कि पूरी पूरी इनकम क्या मानी जाएगी, एग्रीकल्चर इनकम। लेकिन अगर वो प्रोसेस कंपलसरी नहीं है, अगर आपने ऑप्शनल कोई प्रोसेस किया तो सरकार कह रही है एक अमाउंट हम इधर एग्रीकल्चर मानेंगे और एक अमाउंट हम बिजनेस मानेंगे। और इसको निकालने का तरीका उन्होंने बड़ा आसान बताया कि इधर आप एग्रीकल्चर प्रोड्यूस को सेल मान लेना और इधर आप वही एग्रीकल्चर प्रोड्यूस को जिसको इधर सेल माना था इसको इधर क्या मान लेना, परचेज। तो बच्चे ध्यान सुनना, आप कैसे कैलकुलेट करोगे, टमाटर, टमाटर आपने बेचे नहीं है लेकिन आप उसकी मार्केट वैल्यू ले लोगे, उसमें से माइनस कर लोगे टमाटर को उगाने का जो खर्चा आएगा तो आपके पास आ जाएगी एग्रीकल्चर इनकम। तो इधर वो सेल मान लिए गए, अच्छा इधर वो फैक्ट्री में परचेज मान लिए जाएंगे, तो परचेज मान ली जाएंगे। आप सबसे पहले तो केचप बेचोगे तो सेलिंग प्राइस ले लेना, माइनस करना, क्योंकि टमाटर आप खरीद के लाए हो, जो इधर फेयर मार्केट वैल्यू थी ना वही इधर फेयर मार्केट वैल्यू क्या बन जाएगी, परचेज प्राइस। और एक और चीज माइनस करिएगा जो फर्दर प्रोसेसिंग कॉस्ट हो, दोनों चीज माइनस करने के बाद आपके पास क्या जाएगा, पीजीबीपी। इसके अलावा special rules for tea coffee rubber हैं जो आपको याद होना चाहिए। टी के केस में सिक्सटी फोर्टी का परसेंटेज अप्लाई होता है, सिक्सटी फोर्टी। अच्छा रबर के केस में सिक्सटी फाइव थर्टी फाइव का परसेंटेज अप्लाई होता है। और कॉफी के केस में अगर ग्रो एंड क्योर्ड है तो सेवेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव, और अगर ग्रोन क्योर्ड रोस्टेड ग्राउंडेड है तो सिक्सटी फोर्टी। सर कैसे याद रखेंगे बेटा, चेक करिए, कॉफी के केस में ग्रोन एंड क्योर्ड थी तो कम प्रोसेस थे, कम प्रोसेस, और भैया अगर ग्रोन क्योर्ड रोस्टेड ग्राउंडेड है तो ज़्यादा प्रोसेस है, क्योंकि ज़्यादा प्रोसेस है तो आपकी जो बिजनेस वाली इनकम है वो 25% से बढ़ के क्या हो गई है 40%। और क्योंकि इनका इन्वर्स रिलेशन होता है, अगर ये बढ़ेगी तो ये क्या होगी, कम होगी। तो बेटा ज़्यादा प्रोसेस है तो 25 से बढ़ के ये कितनी हो गई 40, तो ये 75 से कम होकर कितनी हो गई 60। एक ट्रिक बता रहा हूँ मैं आपको, छोटी सी ट्रिक ध्यान रखना, वैसे तो ये आपको याद रखनी है। इसमें से जो कम वाला परसेंटेज है वो हमेशा टैक्सेबल वाला परसेंटेज रहेगा, कम वाला परसेंटेज टैक्सेबल रहेगा, ज़्यादा वाला परसेंटेज एग्रीकल्चर इनकम रहेगा। और एक कंसेप्ट जो आप भूल जाओगे, आप केस टू भूल जाओगे भाई, केस टू पता है आपको, अगर आपकी एग्रीकल्चर इनकम 5000 प्लस है और आपकी अदर इनकम 2.5 लाख 3 लाख या 5 लाख से ज़्यादा है, 2.5 लाख 3 लाख या 5 लाख से ज़्यादा है, तो आपको मोदी जी के अकॉर्डिंग टैक्स कैलकुलेट करना पड़ेगा। वो कभी बताएंगे नहीं कि आपको टैक्स मोदी जी के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करना है। आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि अगर एग्रीकल्चर इनकम, बेटा अगर एग्रीकल्चर इनकम के टोटल, ये है एग्रीकल्चर इनकम, अगर इनका टोटल आपका 5000 से ज़्यादा है और आपका ये जो बिजनेस वाला इनकम है इसका टोटल आपका 2.5 लाख रुपए से ज़्यादा है या 3 लाख 5 लाख जो भी सेलिब्रेट है उससे ज़्यादा है, तो आपको टैक्स वैसे कैलकुलेट करना पड़ेगा केस टू के अकॉर्डिंग, जिसको अपन बोलते थे। बेटा ध्यान सुनना, बेसिक में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, देखिए ये लिखा है ऑलरेडी डिस्कस इन बेसिक, लेकिन इसका जो रियल नाम है वो कभी नहीं बताता हूँ। उसका रियल नाम है पार्शियल इंटीग्रेशन और in case of agriculture income, ठीक है। इसके बाद एग्जेम्प्ट इनकम में कुछ और चीजें, income share receive from by member from HUF, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, बहुत सिंपल है, मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत सिंपल है। और वैसे भी कुछ इंपॉर्टेंट वाले सेक्शन ही यहाँ पर कवर है, जो कि अगेन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी ध्यान दीजिएगा क्योंकि क्वेश्चन में कहीं ना कहीं छोटा छोटा सा इनका रेलेवेंस होता है। बेटा अगर मैं आपको बताऊं इंडिविजुअल के अलावा, इंडिविजुअल के अलावा ये है इंडिविजुअल, इंडिविजुअल के ऊपर 2.5 लाख वाला स्लैब लगता है। इंडिविजुअल के अलावा चार और लोग थे, HUF, AOP, BOI, artificial juridical person, इन लोगों के ऊपर भी कौन सा वाला टैक्स रेट लगता है, 2.5 लाख वाला। अब ध्यान दीजिएगा एचयूएफ, क्या एचयूएफ जो भी प्रॉफिट कमाता है, मतलब आपकी फैमिली की कोई एचयूएफ है, क्या वो जो भी प्रॉफिट कमाती है उस पर 2.5 लाख के अकॉर्डिंग टैक्स पे करती होगी? यस बेटा टैक्स पे करती है। अरे यार वो अपनी कमाई पे टैक्स पे करती है, वो क्योंकि वो अपनी कमाई पे टैक्स पे करती है, जब उसकी कमाई का कोई हिस्सा आपको मिलेगा तो उस पर टैक्स नहीं लगेगा। समझो ना मेरी बात को, एचयूएफ के दो ही मेंबर है, मैं और आप, तो अगर मैं और आप एचयूएफ के मेंबर हैं तो बेटा एचयूएफ क्योंकि ऑलरेडी अपनी इनकम पे टैक्स पे कर चुकी है, तो जब वो पैसा मुझे और आपको मिलेगा तो टैक्स नहीं लगेगा। तो देखिए ना क्या लिखा है, income share receive by member from HUF, जो भी पैसा एचयूएफ ने कमाया उस पर एचयूएफ ऑलरेडी टैक्स पे कर चुकी है, तो जब वो पैसा मेंबर्स में बटेगा टैक्स नहीं लगेगा, वो एग्जेम्प्ट मानी जाएगी, सेक्शन 10(2 के अंदर आती है वो। इसके बाद बेटा पार्टनरशिप फर्म वाला, ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। ये एक, ये एक बेटा पीजीबीपी है, ये आपका पीजीबीपी है जिसके अंदर यहाँ पर आ रहा है आपका सेक्शन 28 और यहाँ पर आ रहा है सेक्शन 41। इसके अलावा यहाँ पर बहुत सारे सेक्शन 30 से लेकर 37 तक के डिडक्शन आ गए। और आपका पता है क्या आ जाता है पीजीबीपी। और ये पीजीबीपी पता है किसका है, एक पार्टनरशिप फर्म का, क्योंकि ये पार्टनरशिप फर्म का पीजीबीपी है, बच्चे ध्यान दीजिएगा, पार्टनरशिप फर्म अपने प्रॉफिट पर, पता है पार्टनरशिप फर्म के ऊपर 30% का टैक्स लगता है, मैंने आपको बेसिक में बताया था, और 12% का सरचार्ज लगता है अगर उसकी इनकम 1 करोड़ से ज्यादा है, क्योंकि पार्टनरशिप फर्म अपने प्रॉफिट पर ऑलरेडी टैक्स पे कर चुकी है। जब ये प्रॉफिट पार्टनर्स में बटेगा, मान लीजिए दो पार्टनर है 50-50, दो पार्टनर है 50-50 और प्रॉफिट है 1 करोड़, प्रॉफिट है एक करोड़, तो दो पार्टनर जो फिफ्टी फिफ्टी है उनका पता है शेयर कितना आने वाला है, पचास लाख पचास लाख। तो बेटा क्योंकि पार्टनरशिप हम ऑलरेडी एक करोड़ रुपए पे टैक्स पे कर चुकी है, ये जो पचास लाख पचास लाख ऐसा या ऐसा कोई भी शेयर जो पार्टनर्स को मिलने वाला है वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। सीधी सी बात है ना यार, डबल टैक्सेशन थोड़ी होगा। ऑलरेडी हम किससे टैक्स ले चुके हैं, पार्टनरशिप फर्म से, तो अब पार्टनर के हाथ में वो क्या हो जाएगा, एग्जेम्प्ट। इसके अलावा भाई अगर आपका एनआरई अकाउंट है, नॉन रेसिडेंट एक्सटर्नल अकाउंट है, तो उस पर जो भी इंटरेस्ट आपको मिलेगा वो क्या हो जाएगा, एग्जेम्प्ट। अच्छा इसके अलावा सारे बहुत सिंपल सिंपल से पॉइंट है, एक एक करके मैं जल्दी से बता दे रहा हूँ। बेटा अगर आप फॉरेन डिप्लोमेट हैं या कंसुलेट है, फॉरेन डिप्लोमेट या कंसुलेट का मैं आपको बता दूं, मान लीजिए अपनी रशिया में कोई एम्बेसी है जहां पर आप पोस्टेड है, तो अगर रशियन एम्बेसी में आप पोस्टेड है, ध्यान दीजिएगा हमारी सरकार क्या बोल रही है, अगर हमारे वाले बंदे, हमारा मतलब इंडिया का कोई सिटीजन, इंडिया का कोई डिप्लोमेट है, इंडिया का कोई कॉन्सुलेट है जो कि फॉरेन में है, अगर उसकी इनकम वो फॉरेन कंट्री एग्जेम्प्ट करेगी तो हम उनके इक्विवेलेंट वाले पर्सन की इनकम इंडिया में एग्जेम्प्ट कर देंगे। मतलब कंडीशन बच्चों जैसी बात, अगर तूने मेरे को बर्थडे विश किया तो मैं भी बर्थडे विश करूंगा टाइप की चीज। तो ध्यान सुनिएगा सरकार क्या बोल रही है, अगर हमारे एम्बेसी, हमारे कंसुलेट, हमारे डिप्लोमेट की इनकम आपके देश में एग्जेम्प्ट होगी तो उसकी आपके वाले डिप्लोमेट की इनकम हम हमारे वाले देश में क्या कर देंगे, एग्जेम्प्ट। ठीक है, चलिए इसके बाद अच्छा अगर कोई फॉरेन एंटरप्राइज, अगर कोई फॉरेन एंटरप्राइज जैसे कि टेस्ला है या ऐसी कोई भी कंपनी का कोई एम्प्लॉय इंडिया में आता है, 90 डेज से ज़्यादा इंडिया में नहीं रहता, 90 डेज तक के लिए वो इंडिया में आता है और इंडिया में कोई भी पीजीबीपी नहीं करता, मतलब इंडिया में सिर्फ वो रिसर्च करने के लिए आया कि हम बिजनेस करेंगे तो चल पाएगा नहीं चल पाएगा वगैरह। तो अगर कोई फॉरेन एंटरप्राइज का कोई एम्प्लॉय इंडिया में आता है, 90 डेज से ज़्यादा नहीं रहता है और पीजीबीपी नहीं करता है इंडिया के अंदर, तो उसकी इनकम भी क्या होने वाली है, एग्जेम्प्ट। मतलब सरकार ने टाइम दिया है नब्बे दिन तक रह लो, इससे ज़्यादा नहीं रह, रह पाओगे। इसके अलावा अगर कोई फॉरेन शिप आती है, अगर कोई फॉरेन शिप के साथ कोई पर्सन आता है, वो भी अगर नब्बे दिन तक इंडिया में रहता है, कोई बिजनेस नहीं करता है, तो उसकी इनकम भी क्या हो जाएगी, एग्जेम्प्ट। इसके अलावा बेटा ध्यान सुनिएगा, कोई भी कंपनसेशन, आपको पता है ना कभी कभी डिजास्टर हो जाता है, कभी कभी नेचुरल कैलेमिटीज वगैरह हो जाती है, कभी कभी मैन मेड डिजास्टर्स भी हो जाते हैं, तो कभी कभी सरकार आपको कंपनसेशन देती है। तो बेटा ध्यान सुनिएगा, वहां पर सरकार की आपसे टैक्स लेने की इंटेंशन नहीं होती, तो सरकार बोल रही है कोई भी कंपनसेशन जो चाहे सेंट्रल दे, चाहे स्टेट दे, चाहे लोकल अथॉरिटी दे, उस पर टैक्स नहीं लगेगा अगर वो डिजास्टर की वजह से है। देखो compulsory acquisition of compulsory acquisition जो आपकी प्रॉपर्टी का करते हैं वो डिजास्टर की वजह से नहीं करते हैं, है ना, उसमें भी आपको कंपनसेशन मिलता है, लेकिन वो कोई नेचुरल कैलेमिटी नहीं है, मैन मेड कैलेमिटी भी नहीं है, वो तो आपसे प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं जबरदस्ती वाली टाइप की चीज, लेकिन वो टैक्सेबल है। एग्जेम्प्ट क्या है बेटा, अगर किसी डिजास्टर की वजह से, चाहे नेचुरल हो चाहे मैन मेड हो, डिजास्टर की वजह से कोई कंपनसेशन मिलेगा, एग्जेम्प्ट। अगर आप सुकन्या समृद्धि अकाउंट के अंदर पैसा डालते हो, उस पर जो भी इंटरेस्ट मिलेगा वो सारा क्या हो जाएगा, एग्जेम्प्ट। अच्छा, अगर आपको एजुकेशनल स्कॉलरशिप मिलती है, क्या मिलती है बेटा, एजुकेशनल स्कॉलरशिप, आप में से बहुत सारे बच्चों को शायद स्कॉलरशिप मिलती है, तो वो स्कॉलरशिप क्या होती है, एग्जेम्प्ट। अच्छा, कल को आप आर्टिकलशिप करने जाओगे, आपको स्टाइपेंड मिलेगा, तो स्टाइपेंड भी आपकी स्कॉलरशिप के अंदर ही आता है, stipend is equivalent to scholarship, तो वो भी आपका क्या होता है, एग्जेम्प्ट है। इसके अलावा पेमेंट टू MP एमएलए, आपको पता है MP एमएलए को डेली और कॉन्स्टिट्यूएंसी अलाउंस जो मिलता है वो एग्जेम्प्ट हो जाता है। इसके अलावा अगर आपने कोई अच्छा काम करा था लिटरेचर में, साइंटिफिक या आर्टिस्टिक वर्क में, मतलब आपने कोई बुक्स वगैरह लिखी थी, आपने अच्छा काम करा था इन सब चीजों में, तो सरकार बोलती है आपकी INCOME एग्जेम्प्ट, मतलब जो भी आपको अवार्ड दिया जाए, जैसे मान लीजिए डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने कोई साइंटिफिक साइंस मतलब साइंस के लिए बहुत अच्छा काम किया तो उनने उनको सरकार ने 1 करोड़ रुपए दिए तो वो 1 करोड़ एग्जेम्प्ट हो जाता है। इसके अलावा ध्यान दीजिएगा, अगर आपको परमवीर चक्र, महावीर चक्र, वीर चक्र या ऐसा कोई भी बहादुरी वाला अवार्ड मिलता है तो वो भी INCOME क्या हो जाती है आपकी, एग्जेम्प्ट हो जाती है। इसके अलावा सिक्किम इज इंडिविजुअल, अब सिक्किम इज इंडिविजुअल के बारे में आप ध्यान रखिएगा, सिक्किम इज इंडिविजुअल की दो टाइप की INCOME होती है। सिक्किम इज इंडिविजुअल की दो टाइप की INCOME होती है, आपको पता है ना, अपना फेवरेट कंसेप्ट है ये। सिक्किम इज इंडिविजुअल की दो टाइप की INCOME, पहली टाइप की INCOME होगी इसकी इंटरेस्ट डिविडेंड और दूसरी होगी एनी INCOME, एनी INCOME. तो सरकार बोल रही है एनी INCOME, कोई भी INCOME कमा लो सिक्किम में, कोई भी INCOME सिक्किम में कमा लो एग्जेम्प्ट, मतलब सिक्किम में INCOME टैक्स ही नहीं लगता। सर नहीं लगता क्या? हाँ बेटा, सिक-, अगर आप सिक्किम के ही पर्सन और सिक्किम में कमा रहे हो, नो INCOME टैक्स। और बेटा एक और बेनिफिट है इनको, इंडिया में कहीं भी इंटरेस्ट और डिविडेंड से कमा लो, पूरे इंडिया में, पूरे इंडिया में कहीं भी इंटरेस्ट या डिविडेंड INCOME अर्न कर लो, टैक्स नहीं लगेगा। मतलब सिक्किम इज इंडिविजुअल को दो बेनिफिट है, पहला सिक्किम में तो कोई भी पैसा कमा लो, एनी INCOME इज एग्जेम्प्ट, लेकिन सिक्किम के बाहर पूरे इंडिया में कहीं भी आप दो INCOME कमा लो, इंटरेस्ट या डिविडेंड, वो भी आपको क्या होने वाली है, एग्जेम्प्ट। और बेटा ध्यान देना, ये वाला जो एग्जेम्पशन है ये छिन जाएगा अगर आपने 1 अप्रैल 2008 के बाद, सिक्किम इज लड़की से बात कर रहे हैं, अगर सिक-, कोई भी सिक्किम की लड़की ने 1 अप्रैल 2008 के बाद किसी नॉन सिक्किम इज भोपाली लड़के से शादी कर ली तो आपको फिर एग्जेम्पशन नहीं मिल पाएगा। तो ये था सिक्किम इज इंडिविजुअल वाली चीज। और इसके बाद बेटा ये स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो है ये मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ कल वाले सेशन में, मतलब जो भी अपना प्रीवियस सेशन रहा था स्पेशल इकोनॉमिक जोन का, स्पेशली एक सेशन आया था मैं उसमें डिस्कस कर चुका हूँ। इसके बाद बेटा एक और सेक्शन है 14 है, expenditure incurred in relation to exempt income. बच्चे ध्यान सुनिएगा, अगर आपकी INCOME एग्जेम्प्ट है तो आपका खर्चा भी एग्जेम्प्ट रहेगा। इस सेक्शन के बारे में आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगर आपकी INCOME एग्जेम्प्ट है, एग्जाम में जीरो रिलेवेंस है इसकी। अगर आपकी INCOME एग्जेम्प्ट है तो आपका खर्चा भी एग्जेम्प्ट है। एग्जाम्पल, अगर आप टमाटर बेच के पैसा जो कमाते हो वो एग्जेम्प्ट है, तो टमाटर उगाने का खर्चे का भी हम आपको बेनिफिट नहीं देंगे, वो भी एग्जेम्प्ट है। INCOME एग्जेम्प्ट, अगर आपके ऊपर टैक्स नहीं लग रहा तो आपका खर्चा भी, अच्छा, खर्चे का भी बेनिफिट नहीं मिल पाएगा। तो बेटा मैंने अभी आपके सामने एक छोटा सा चैप्टर डिस्कस किया है जिसका नाम है income which do not form part of total income, जिसमें सबसे पहले मैंने आपको बताया एग्रीकल्चर INCOME। अगर आप अपनी जमीन को, अगर आप अपनी एग्रीकल्चर वाली लैंड को किसान को एग्रीकल्चर एक्टिविटीज करने के लिए देते हो तो एग्रीकल्चर INCOME है। अगर आप शाहरुख खान को डांस करने के लिए देते हो तो एग्रीकल्चर INCOME नहीं है। अगर आप अपने किस, आप, अगर आप अपनी जमीन पर खेती किसानी करके टमाटर वगैरह उगा कर बेचते हो तो एग्रीकल्चर INCOME है, आपके ऊपर टैक्स नहीं लगेगा, है ना। अगर आप, अगर आपकी एग्रीकल्चर INCOME पे कोई घर बना हुआ है, घर, कोई घर बना हुआ है, अगर उस घर पर, उस घर को आप स्टोर हाउस की तरह यूज करते हो या किसी को रेंट पर देते हो इस, उस पर्पज से यूज करने के लिए, तो टैक्स नहीं लगेगा, एग्रीकल्चर INCOME मानी जाएगी। INCOME फ्रॉम नर्सरी, जो भी फूल वूल वाला बिजनेस होता है ना, वो भी क्या मानी जाएगी, नर्सरी, ये भी क्या मानी जाएगी बेटा, एग्रीकल्चर INCOME। अच्छा, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, अगर मैंने आपको क्या बताया, अगर टमाटर को टमाटर के फॉर्म में बेच दिया, एज सच बेच दिया, रो फॉर्म में बेच दिया, तो पूरी की पूरी एग्रीकल्चर INCOME। अच्छा, रो फॉर्म में नहीं बेचा, आफ्टर प्रोसेस बेचा, आफ्टर प्रोसेस बेचा तो चेक करो प्रोसेस कंपलसरी ऑप्शनल है। अगर प्रोसेस कंपलसरी है तो अगेन पूरी की पूरी एग्रीकल्चर INCOME। लेकिन अगर प्रोसेस ऑप्शनल है तो बस एक काम करिएगा, एक जगह टमाटर को सेल मान लीजिएगा और एक जगह टमाटर को परचेज मान लीजिएगा। जहां पर टमाटर को सेल मानोगे वहां पर एग्रीकल्चर INCOME आएगी और जहां पर परचेज मानोगे वहां पर बिजनेस INCOME। सर कैसे करना है बेटा, फेयर मार्केट वैल्यू ऑफ टमाटर ले लेना, माइनस कर देना कॉस्ट ऑफ टमाटर, जो भी आपकी उगाने का खर्चा आया हो तो एग्रीकल्चर INCOME। और इधर इधर बेटा आप पता है सेलिंग प्राइस ले लेना केचप की, माइनस कर दीजिएगा फेयर मार्केट वैल्यू ऑफ टमाटर, क्योंकि इधर ऑलरेडी आप एग्रीकल्चर INCOME में ऑफर कर चुके हो तो इधर आपकी परचेस प्राइस है वो, इधर सेलिंग थी तो इधर क्या हो गई है परचेस प्राइस। एक और जो भी आपने फर्दर प्रोसेसिंग कॉस्ट इनकर करी है वो भी माइनस कर दीजिएगा। फिर टी कॉफी रबर के केस में, टी के केस में सिक्सटी फोर्टी, कॉफी रबर के केस में सिक्सटी फाइव ट्वेंटी फाइव और कॉफी के केस में दो केस हैं सेवेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव, अगर कम प्रोसेस है तो, ज्यादा प्रोसेस है तो सिक्सटी फोर्टी। फिर partial integration of agriculture income, ये वही आपका केस टू है, ये वही आपका केस टू है जो आपको ध्यान रखना है। केस टू मतलब पता है क्या, अगर आपकी एग्रीकल्चर INCOME पाँच हज़ार से ज़्यादा है और आपकी अदर टैक्सेबल INCOME ढाई लाख तीन लाख पाँच लाख से ज़्यादा है तो आपको टैक्स मोदी जी के अकॉर्डिंग मैथमेटिकली चूना लगाया था अगर आपको याद हो, उनके अकॉर्डिंग आपको टैक्स कैलकुलेट करना पड़ेगा केस नंबर टू में, और कभी भी क्वेश्चन बताएगा नहीं। फिर मैंने आपको बताया कि अगर कोई इंडिविजुअल, अगर हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली प्रॉफिट बांट रही है, प्रॉफिट बांट रही है अपने मेंबर को टैक्स नहीं लगेगा क्योंकि एचयूएफ ऑलरेडी टैक्स पे कर चुकी है। अगर कोई पार्टनरशिप हम अपने पार्टनर को प्रॉफिट बांट रही है टैक्स नहीं लगेगा क्योंकि पार्टनरशिप हम ऑलरेडी टैक्स पे कर चुकी है। अगर आपका एनआरई अकाउंट है उस पर जो भी इंटरेस्ट मिलेगा टैक्स नहीं लगेगा। अगर फॉरेन डिप्लोमेट मतलब आपके इंडिया का कोई डिप्लोमेट कॉन्सुलेट इंडिया के बाहर किसी कंट्री में पोस्टेड है तो अगर उनके इक्विवेलेंट वाले पर्सन, अगर हमारे पर्सन की INCOME वो एग्जेम्प्ट कर देंगे तो उनके वाले इक्विवेलेंट पर्सन की INCOME हम एग्जेम्प्ट कर देंगे, पीजीबीपी नहीं होना चाहिए। फिर मैंने आपको क्या बताया, अगर कोई फॉरेन कंपनी का एम्प्लॉय इंडिया में आ रहा है, नब्बे दिन से ज़्यादा इंडिया में नहीं रहता है और भैया पीडीबीपी नहीं करता है तो उसकी INCOME एग्जेम्प्ट। अगर ध्यान दीजिएगा, इसके बाद अगर कोई फॉरेन शिप के साथ कोई एम्प्लॉय इंडिया में आ रहा है और नब्बे दिन तक इंडिया में रह रहा है, पीडीबीपी नहीं कर रहा तो उसकी INCOME भी exempt. Central government, state government, local government कोई भी कंपनसेशन जो आपको देगी, अगर वो कोई भी कंपनसेशन जो आपको देने वाली है, ध्यान सुनिएगा, अगर वो किसी कैलेमिटीज की वजह से होगा, चाहे वो नेचुरल हो मैनमेड हो, तो फुली एग्जेम्प्ट। सुकन्या समृद्धि अकाउंट भी एग्जेम्प्ट है, एजुकेशनल स्कॉलरशिप स्टाइपेंड भी एग्जेम्प्ट है, payment to MP MLA daily और कॉन्स्टिट्यूएंसी अलाउंस भी क्या है एग्जेम्प्ट। अगर आपने कोई अच्छा काम करा है लिटरेचर, साइंटिफिक या आर्टिस्टिक उस, उसमें, तो जो भी आपको पैसा मिलने वाला है वो भी एग्जेम्प्ट है। अगर आपको कोई बहादुरी वाला पुरस्कार मिलता है जैसे परमवीर चक्र, महावीर चक्र, वीर चक्र, अदर गैलेंट्री अवार्ड, तो भैया वो भी आपकी INCOME क्या हो जाएगी, एग्जेम्प्ट। सिक्किम इज इंडिविजुअल बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। सिक्किम इज इंडिविजुअल के केस में सिक्किम में वो कोई भी पैसा कमा ले एग्जेम्प्ट है, सिक्किम में वो एनी INCOME कमा ले एग्जेम्प्ट है, सिक्किम के बाहर वो दो टाइप की INCOME कमा ले एग्जेम्प्ट है, इंटरेस्ट और डिविडेंड। इसके अलावा एक अप्रैल दो हज़ार आठ के बाद अगर सिक्किम की लड़की नॉन सिक्किम इज इंडिविजुअल से शादी करती है तो भैया फिर ये एग्जेम्पशन उसको नहीं मिल पाएगा, ठीक है। फिर मैंने आपको ये सारी चीज़ बता दी जिसमें मैंने आपको एक जो ये कट करके बताया, ये मैंने आपको ये बोला था कि जो INCOME आपकी एग्जेम्प्ट है उसका खर्चा भी आपका एग्जेम्प्ट है, आपको उसको टैक्स में कोई ट्रीटमेंट देने की ज़रूरत नहीं है। अब एक काम करेंगे, इस चैप्टर के क्वेश्चंस अपन कर लेते हैं फ़ौरन यहीं के यहीं। तो एक क्वेश्चन मैं आपको करवा रहा हूँ, सारे क्वेश्चन करवाऊंगा इस चैप्टर के। Mister B sugar, Mister B grows sugar cane and use the same for the purpose of sugar cane मतलब गन्ना, use the same for the purpose of manufacturing sugar. Sir क्या गन्ने को गन्ने के फॉर्म में बेचा जा सकता था? हाँ बेटा, गन्ने को गन्ने के फॉर्म में बेचा जा सकता है, शुगर बनाने की जरूरत थी नहीं। तो ये जो प्रोसेस आप कर रहे हो ना, ये प्रोसेस आपका ऑप्शनल प्रोसेस है, और आपको पता है जब प्रोसेस ऑप्शनल होता है ना तो एक INCOME एग्रीकल्चर आती है और एक कौन सी आती है बिजनेस INCOME. अच्छा, thirty percent of sugar cane produce is sold for दस लाख रुपए and cost of cultivation of such sugar cane is पांच लाख रुपए। एक सेकंड, यहाँ पर मैं आपको सोल्व करके बता रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा बच्चे।
आपने शुगर केन उगाया, अब इसमें को, इसमें से आपने कुछ रो फॉर्म में बेच दिया और कुछ आपने ऑप्शनल प्रोसेस के बाद बेच दिया। सर रो फॉर्म में कितना बेच दिया? बेटा क्वेश्चन आपको बता रहा है कि रो फॉर्म में आपने थर्टी परसेंट बेच दिया। थर्टी परसेंट मतलब जितना भी आपने उगाया उसमें थर्टी परसेंट रो फॉर्म में बेच दिया और सेवेंटी परसेंट आपने प्रोसेस किया है। सर कहाँ लिखा है बेटा, ये देखिए thirty percent of sugar cane is produce is sold for दस lakh and cost of cultivation of such sugar cane is पाँच लाख। मतलब ये जो आपने पता है कितने का बेचा है, इसका सेलिंग प्राइस है दस, इसका बेटा सेलिंग प्राइस कितना है दस लाख, और इसका जो कॉस्ट है, जो खर्चा आपको आया वो है पाँच लाख। तो आपका पता है बचेगा कितना, बचेगा बेटा पाँच लाख रुपए। और ये जो पाँच लाख जो आपका बचा है ये आपकी कौन सी इनकम है, एग्रीकल्चर इनकम, क्योंकि आपने एज सच बेचा है। जब भी आप एज सच बेच देते हो, रो फॉर्म में बेच देते हो, तो वो पूरी की पूरी इनकम क्या होती है, एग्रीकल्चर इनकम। अच्छा सेकंड चीज इसी क्वेश्चन में cost of cultivation of balance sugar cane is चौदह लाख रुपए। बैलेंस वाली शुगर केन की कॉस्ट कितनी है, चौदह लाख रुपए, and market value of same is बाईस लाख रुपए। एक सेकंड, आपने बेचा नहीं है, ऑप्शनल प्रोसेस के केस में कुछ एग्रीकल्चर होती है और कुछ बिजनेस होती है, आप बेच नहीं रहे हो लेकिन पता है एग्रीकल्चर वाले में बेचा माना जाएगा और बिजनेस वाले में परचेज माना जाएगा। तो बेचा कितना माना जाएगा, क्योंकि जितना सेवेंटी परसेंट शुगर केन है उसकी फेयर मार्केट वैल्यू बाईस लाख बताई जा रही है, तो बाईस लाख रुपए उसकी फेयर मार्केट वैल्यू है और उसको उगाने का खर्चा आया था चौदह लाख रुपए, तो बाईस में से चौदह लाख रुपए जो उसका खर्चा आया था आप उसको हटा दीजिए, आपके पास बच जाएगा आठ लाख रुपए। ये आठ लाख रुपए जो आपके पास बच जाएगा, ये आठ लाख जो आपका बच जाएगा ये कौन सा माना जाएगा बेटा, एग्रीकल्चर इनकम। अब बिजनेस की बात करते हैं, बिजनेस तो आपने बेचा बाईस लाख में नहीं है, अगर शुगर केन बेचते तो बाईस लाख में बेचते, आफ्टर इनकरिंग डेढ़ लाख और, मतलब डेढ़ लाख आपका एक्स्ट्रा खर्चा है फर्दर प्रोसेसिंग कॉस्ट। आपने शुगर बनाई और शुगर को कितने में बेच दिया है, पच्चीस लाख रुपए। तो बेटा ध्यान सुनना, अब आप बिजनेस इनकम कैलकुलेट करने आए हो तो यहाँ पर आप सेलिंग प्राइस ले लोगे शुगर की जो कि ये पच्चीस लाख रुपए। अच्छा, क्योंकि गन्ने को यहाँ पर बेचा माना गया था तो यहाँ पर खरीदा माना जाएगा, मतलब आप लेस कर दोगे फेयर मार्केट वैल्यू बाईस लाख रुपए। इसके अलावा आपने फर्दर प्रोसेसिंग कॉस्ट इनकर की है वन पॉइंट फाइव लाख रुपए। आप ये सारी चीजें माइनस कर दोगे और आपके पास आंसर आ जाएगा वन पॉइंट फाइव लाख रुपए। ये आपका पता है कौन सी इनकम हो जाएगी बेटा, ये आपकी हो जाएगी पीजीबीपी, ये आपकी हो जाएगी पीजीबीपी। तो चेक करिएगा एग्रीकल्चर इनकम, एक सेकंड, एग्रीकल्चर इनकम का टोटल है पाँच प्लस आठ, तेरह लाख रुपए। देखिए इनका भी कितना है तेरह लाख रुपए, और जो आपकी अदर इनकम है टैक्सेबल वाली इनकम, टैक्सेबल वाली इनकम है आपकी डेढ़ लाख। अच्छा ध्यान दीजिएगा, आपकी एग्रीकल्चर इनकम इस क्वेश्चन में आपकी एग्रीकल्चर इनकम पाँच हज़ार से ज़्यादा है, लेकिन आपकी जो अदर वाली इनकम है वो ढाई लाख से ज़्यादा नहीं है, ढाई लाख से ज़्यादा नहीं है। क्योंकि ज़्यादा नहीं है मतलब केस नंबर टू में आप नहीं आओगे, तो आपको केस नंबर टू अप्लाई करने की जरूरत इस क्वेश्चन में नहीं है। इलस्ट्रेशन नंबर वन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्केट इज एलडीआर। ये मतलब एलडीआर मतलब वैसा वाला एलडीआर नहीं जो आपको आखिरी दिन पढ़ना है। इलस्ट्रेशन वन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जितनी बार आप एग्जेम्प्ट इनकम नाम का टॉपिक करोगे हमेशा इस क्वेश्चन को आप करा करोगे, क्योंकि ये इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
चलिए illustration number two, mister C manufacture latex from rubber. और भैया आप, आप भैया रबर से कुछ बना रहे हो लेटेक्स वगैरह, जिसको आप 30 लाख में बेच रहे हो, और जो खर्चा आपको आया 10 लाख रुपए आया है, और जो मैन्युफैक्चरिंग ऑफ लेटेक्स में खर्चा आया है वो 8 लाख आया है। तो बेटा 30 लाख में से 10 लाख और 8 लाख का खर्चा जैसे ही आप माइनस करोगे, आपका जो प्रॉफिट बचेगा, प्रॉफिट जो आपका बचेगा वो आपका बचेगा 30 माइनस 10 20 और माइनस 8, तो आपका बचेगा ये 12 लाख। अब ये 12 लाख जो है ना, क्योंकि ये रबर है तो 65 35 आपको करना होता है, जिसमें 65% आपकी एग्रीकल्चर INCOME मानी जाएगी और 35% बिजनेस INCOME। जब ये कैलकुलेट करोगे तो आपके आंसर आ जाएंगे 7,80,000 और 4,20,000। अच्छा इलस्ट्रेशन 2 की अगर मैं बात करूँ तो केस 2 लगता दिख रहा है मुझे। सर क्यों केस 2 लगता दिख रहा है? बेटा ध्यान दीजिएगा, आपकी एग्रीकल्चर INCOME 5000 प्लस है, यस आपकी एग्रीकल्चर INCOME 5000 प्लस है। क्या आपकी अदर वाली INCOME, अदर वाली INCOME 2.5 प्लस है? यस बेटा आपकी अदर INCOME 2.5 प्लस है, इसलिए आपको यहाँ पर अगर टैक्स कैलकुलेट करना पड़ा तो केस नंबर 2 जो मोदी जी ने सिखाया था वैसे ही लगेगा। Illustration number 3, Illustration number 3, Mr. X resident is provided the following particular of his income in previous year 22-23। Income from salary 2,80,000 है, तो अदर INCOME आपकी 2,80,000 है। INCOME फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी आपकी 2,50,000 है। अच्छा ये भी अदर INCOME है तो इसको भी ऐड कर दोगे आप, तो आपकी पता है INCOME कितनी है 4,30,000, ये अदर वाली INCOME क्योंकि 2.5 लाख से ज्यादा है, यस 2.5 लाख से ज्यादा है। एग्रीकल्चर INCOME 480 है और माइनस एक सत्तर। एक सेकंड, हमेशा नेट INCOME लेना, 480 तो टोटल वैल्यू है, 1,70,000 के खर्चे भी हैं, तो आपकी जो एग्रीकल्चर INCOME है वो पता है कितनी है 3,10,000 रुपए। तो 3,10,000 आपकी एग्रीकल्चर INCOME 5,000 से ज़्यादा है, क्योंकि आपकी एग्रीकल्चर INCOME 5,000 से ज़्यादा है और अदर INCOME 2.5 लाख से ज़्यादा है। तो भैया ध्यान दीजिएगा, इस क्वेश्चन में आपको पता है कौन सा केस लग जाएगा कैलकुलेशन के लिए, केस नंबर 2, और इस क्वेश्चन में पूछा भी शायद वही है। सर इस क्वेश्चन में दो क्वेश्चन है, हाँ बेटा एक 45 साल वाला है, एक 70 साल वाला है। 45 साल वाले में वो 2.5 लाख वाला स्लैब लगेगा और 70 साल वाले में आपका 3 लाख वाला स्लैब लगेगा। आप इस क्वेश्चन को, ये, ये बेटा वही क्वेश्चन है जो अपना केस नंबर 2 का एग्जाम्पल मैंने आपको सिखाया था, अगर आप करना चाहें तो इसको कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद illustration number 4, mister A is member of Hindu undivided family, receive 10,000 as his share from income of HUF. बेटा HUF ऑलरेडी टैक्स पे कर चुकी है, वो अपने मेंबर को 10,000 रुपए दे रही है, तो ये 10,000 रुपए आपको क्या होने वाले हैं, एग्जेम्प्ट। इसके बाद illustration number 5, compensation on account of disaster receive from a local authority by an individual और his legal heir is taxable. नहीं भैया, कंपनसेशन वगैरह की चीज आपको सहानुभूति के तौर पर दी जाती है, इसलिए वो टैक्सेबल नहीं होगी, वो क्या होने वाली है, exempt. Illustration number 6, exemption is available to a Sikkimese individual only in respect of income from any source in the state of Sikkim. नहीं, अंग्रेजी है यहाँ पर, only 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 word यहाँ पर गलत है। अगर ओनली वर्ड नहीं होता तो यहाँ पर आंसर सही हो सकता था, लेकिन ये बोल रहा है कि सिक्किम इस पर्सन को सिर्फ सिक्किम की INCOME एग्जेम्प्ट होगी, नहीं नहीं, सिक्किम के अलावा भी पूरी इंडिया की दो INCOME एग्जेम्प्ट है, इंटरेस्ट और डिविडेंड, इसलिए ये जो आंसर है आपका ये क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट, इनकरेक्ट हो जाएगा इसका आंसर। एग्जाम में वैसे तो ऐसा कोई क्वेश्चन आएगा नहीं, लेकिन अगर आएगा तो आपको रीजन लिखना पड़ेगा। इलस्ट्रेशन नंबर 7 बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, होल्ड भी लिखा हुआ है, मैंने कभी आपको करवाया नहीं होगा। मार्केट इज वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत शानदार ये क्वेश्चन है, एलडीआर मार्क करिएगा इसको, एलडीआर कंसेप्ट का ही क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन भी एलडीआर है। Total turnover of unit located in special economic zone, special economic zone जो आज आपने पढ़ा था ना टेन डबल ए, ये उसी का क्वेश्चन है, मतलब आज नहीं, जो अपन ने स्पेशल इकोनॉमिक जोन पढ़ा था पिछले किसी सेशन में, उसका क्वेश्चन है टेन डबल ए। तो total turnover of profit Total turnover of unit है which is located in SEZ कितना है बेटा, 100 लाख रुपीस। प्रॉफिट कितना है उसी यूनिट का, 30 लाख रुपए, मतलब ये हो गया आपका पीजीबीपी कितना, 30 लाख, और ये हो गया आपका एक्सपोर्ट, नहीं ये हो गया आपका टोटल प्रॉफिट, टोटल टर्नओवर, ये आपका क्या हो गया बेटा, टोटल टर्नओवर। इसके बाद आगे आपको बता दिया एक्सपोर्ट टर्नओवर ऑफ यूनिट है, तो ये आपका हो गया एक्सपोर्ट टर्नओवर। आपको पता है एसईजेड के केस में सेक्शन बोलता है कि पहले 5 साल तक 100%, अगले 5 साल तक 50% और उसके अगले 5 साल तक 50%। इस क्वेश्चन में आप बेटा 2018-19 में बने हो, तो 2018-19 में बने हो मतलब 18 19, 19 20, 20 21, 21 22, 22 23। ध्यान दीजिएगा इस क्वेश्चन में आप 2018-19 में बने हो, लेकिन मैं क्वेश्चन को चेंज करना चाहता हूँ, 2019-20 कर लीजिए, 2019-20 कर लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन पिछले साल तक के हिसाब से है, तो ये छठे साल में आप आ रहे हो, जबकि आंसर शायद 100% के हिसाब से निकलेगा यहाँ पर, क्योंकि ये पहले 5 साल की बात हो रही है। तो बेटा ध्यान दीजिएगा, आपको पता है इस क्वेश्चन में करना क्या पड़ेगा, आपको कैलकुलेट बना करना पड़ेगा एक्सपोर्ट प्रॉफिट, जिसका फॉर्मूला बहुत आसान था, मैं तो डायरेक्टली कैलकुलेशन कर रहा हूँ। जो भी आपका पीजीबीपी है, जो भी आपका पीजीबीपी है, सर हमारा पीजीबीपी कितना बेटा, आपका पीजीबीपी है 30 लाख रुपए, इसको मल्टीप्लाई करिएगा एक्सपोर्ट टर्नओवर से जो कि ये 50 लाख रुपए, और इसको डिवाइड करिएगा एक्सपोर्ट टर्नओवर से जो कि ये 100 लाख रुपीस। जैसे ही आप 30 को 50 और 100 से मल्टीप्लाई करोगे आपके सामने 15 लाख रुपए आ जाएगा। ये 15 लाख रुपए जिसको मैं जिसको मैं ब्राउन कलर से मार्क कर रहा हूँ, ये आपका क्या है, एक्सपोर्ट प्रॉफिट। और क्योंकि आप पहले 5 साल में हो, सर ये 18-19 तो छठा साल है बेटा, मैंने उसको चेंज करवा दिया 19-20 मान के चलना आप, और लिख भी लेना उसमें 19-20, क्योंकि ये 19-20 आपका पांचवा साल है, तो भैया आपको 15 लाख रुपए का पूरा 100%, 15 लाख का 100% मतलब 15 लाख रुपए का डिडक्शन देखने को मिलेगा। देखिए आंसर में 15 लाख रुपए का डिडक्शन देखने को मिल रहा है, क्योंकि क्वेश्चन 22-23 के हिसाब से, ये क्वेश्चन बेटा 22-23 के हिसाब से अपना ईयर 23-24 है, इसलिए अपन ने इधर भी एक डेट आगे बढ़ा लेनी है और इधर भी एक डेट आगे बढ़ा लेनी है। तो आप 31 मार्च 2023 की जगह 31 मार्च 2024 से याद रखिएगा और 18-19 की जगह 19-20। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन का एक और क्वेश्चन करवाने वाला हूँ इसी सेशन में। अच्छा, मॉड्यूल क्वेश्चन फॉर प्रैक्टिस, कुछ बहुत सारे क्वेश्चन है जिसमें आपको बताना है टैक्स लगेगा या नहीं लगेगा। Arvind receive 20,000 as his share from income of HUF. नहीं भैया ये एग्जेम्प्ट है, ई फॉर एग्जेम्प्ट, जैसे ही मैंने ई लिख दिया समझ जाना एग्जेम्प्ट। अच्छा, mister Xavier a Paramvir Chakra awardee who was formerly in the service of the central government received a pension of 2,20,000 रुपए। बेटा ये 2,20,000 की पेंशन है, एग्जेम्प्ट है। इसके अलावा एग्रीकल्चर इनकम ऑफ 1,27,000, agriculture income prima facie thought में दिमाग में आएगा एग्जेम्प्ट, लेकिन देखिए क्या लिखा है, from a land situated in Malaysia, क्योंकि मलेशिया के अंदर ये लैंड सिचुएटेड है तो ये क्या होने वाली है, टैक्सेबल। इसके बाद लिखा है rent of 72,000 receive for letting out agriculture land for a movie shooting. आप शाहरुख खान को मूवी शूटिंग के लिए लैंड किराए पर दे रहे हो तो वो इनकम भी आपको क्या होने वाली है, टैक्सेबल। चलिए question number 2, examine the taxability of agriculture income under income tax act 1961, how will income be computed where an individual derive agriculture and non agriculture income. बेटा ये कुछ नहीं है, क्वेश्चन नंबर 2, इस पे आपको एग्रीकल्चर इनकम पे ऐसे लिख देना है, जो जो आपको एग्रीकल्चर इनकम के बारे में पता हो सब कुछ लिख देना है, आपको सब कुछ लिख देना है, जो जो पता है सब कुछ लिख देना है, ठीक है। Question number 3, whether the income derived from sapling और seedling grown in a nursery is taxable. नहीं भैया, नर्सरी वाली जो इनकम है वो भी एग्रीकल्चर इनकम मानी जाएगी, इसका मतलब वो भी क्या रहने वाली है, एग्जेम्प्ट। इसके बाद question number 4, Examine with reference in brief whether the following statement are true और फॉल्स। ट्रू और फॉल्स बताना है आपको। जिसमें पहला क्वेश्चन पता है क्या है, exemption is available to a Sikkimese individual only in respect of income from any source in the state of Sikkim. सिर्फ सिक्किम में जो इनकम है, एक सेकंड, सिक्किम में जो भी इनकम है सिर्फ उसका एग्जेम्पशन मिलेगा। नहीं नहीं, सिक्किम के बाहर भी दो इनकम एग्जेम्प्ट होती है, इंटरेस्ट और डिविडेंड। तो ये आंसर आपका फॉल्स हो जाएगा, गलत हो जाएगा। लिखा है pension receive by recipient of gallantry award who was former employee of the central government is exempt from tax. हाँ सही बोल रहा है, पेंशन जो बहादुरी की वजह से आपको कोई गैलेंट्री अवार्ड मिला था और अगर आपको कोई पेंशन मिलती है तो वो क्या होने वाला है, एग्जेम्प्ट। मिस्टर या member of HUF receive ten thousand as his share, तो भैया एचयूएफ से जो भी आपको शेयर मिलता है ये भी क्या होने वाला है आपको एग्जेम्प्ट। आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, आखिरी question, question number five, market as LDR. ये क्वेश्चन एसईजेड का वापस से क्वेश्चन है, section ten double A special economic zone का ये क्वेश्चन है और ये वाला जो क्वेश्चन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला जो क्वेश्चन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Mark this one as LDR, उसको भले ही इग्नोर करना लेकिन इस वाले को क्या मार्क कर लेना, एलडीआर। एक कंपनी है Rudra limited has one unit at special economic zone. बेटा एक कंपनी है उसकी एक यूनिट स्पेशल इकोनॉमिक जोन में है। स्पेशल इकोनॉमिक जोन मतलब मोदी जी ने बोला था इस जगह पे तो आपकी एक यूनिट यहाँ है और एक यूनिट और कहीं है, तो एक जो यूनिट यहाँ है उसको बेनिफिट मिलेगा, जो और कहीं है उसको बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो Rudra limited has one unit in special economic zone and other unit at domestic tariff area. The company provide the following detail for the previous year बाईस तेईस। बेटा ये बाईस तेईस के क्वेश्चन बुक से मैं करवा रहा हूँ, इसलिए वो बाईस तेईस डेट आ रहा है। आपके एग्जाम में अगर क्वेश्चन आएगा तो तेईस चौबीस का ही आएगा। तो बच्चे ध्यान सुनिएगा, बहुत शानदार ये क्वेश्चन है, बहुत शानदार ये क्वेश्चन है। टोटल सेल्स आपकी रुद्रा लिमिटेड की टोटल सेल्स छह करोड़ है, जिसमें से डोमेस्टिक टैरिफ एरिया, बेटा डोमेस्टिक टैरिफ एरिया का मतलब होता है एसईजेड के अलावा वाला, तो एसईजेड के अलावा वाला टर्नओवर दो करोड़ है। एक सेकंड, टोटल अगर छह करोड़ है और एसईजेड के अलावा दो करोड़ है तो आपको पता है एसईजेड का कितना होगा, एसईजेड का कितना होगा, स्पेशल इकोनॉमिक जोन का टर्नओवर आप बैलेंसिंग फिगर करके निकाल लोगे चार करोड़। अरे छह करोड़ में से दो करोड़ डोमेस्टिक है तो चार करोड़ क्या होगा भाई, special economic zone. Export sales Rudra limited की टोटल एक्सपोर्ट सेल है चार पॉइंट छह करोड़, और भैया जो डीटीए वाली मतलब जो अदर देन पूरे इंडिया वाली है वो है वन पॉइंट सिक्स। तो अगर मैं साढ़े फोर पॉइंट सिक्स करोड़ में से वन पॉइंट सिक्स करोड़ हटा दूं तो स्पेशल इकोनॉमिक जोन वाली मेरे को क्या मिल जाएगी, मेरे को मिल जाएगी स्पेशल इकोनॉमिक जोन वाली सेल्स। अच्छा net profit, total Rudra limited का नेट प्रॉफिट है अस्सी लाख, जिसमें से डीटीए का नेट प्रॉफिट है बीस लाख। तो भैया ध्यान दीजिएगा, इस अस्सी लाख में से बीस लाख अगर मैं हटा दूं तो मेरे को स्पेशल इकोनॉमिक जोन का बेनिफिट मिल जाएगा। और वो जो फॉर्मूला आपने मुझे बना के दिया था ना, वो जो फॉर्मूला होता है जहां पर आप पीजीबीपी को मल्टीप्लाई करते हो और किससे मल्टीप्लाई करते हो, एक्सपोर्ट प्रॉफिट और एक्सपोर्ट टर्नओवर से। पीजीबीपी को मल्टीप्लाई करते हो एक्सपोर्ट टर्नओवर से और डिवाइड करते हो टोटल टर्नओवर से। अब बच्चे ध्यान सुनिएगा, ये जो फॉर्मूला है ना ये एसईजेड की इनकम पर अप्लाई होगा, एसईजेड के फिगर्स पर अप्लाई होगा, और एसईजेड के फिगर ये रहे आपके पास। एसईजेड का जो टोटल टर्नओवर है वो चार करोड़ है, उसमें से एक्सपोर्ट कितना है तीन करोड़, मतलब नॉर्मल कितना है एक करोड़, और एसईजेड का प्रॉफिट कितना है साठ लाख। तो अगर मैं फॉर्मूला अप्लाई करूं तो साठ लाख रुपए को आप मल्टीप्लाई करिएगा, साठ लाख रुपए को आप मल्टीप्लाई करिएगा, किससे मल्टीप्लाई करिएगा बेटा, तीन करोड़ से, और डिवाइड करिएगा चार करोड़ से। जैसे ही आप ये मल्टीप्लिकेशन कर दोगे तो आपके सामने पता है एक फिगर आएगा पैंतालीस लाख रुपए। वो जो पैंतालीस लाख रुपए आपके पास फिगर आने वाला है, बस दो तीन मिनट के अंदर अपना ये सेशन कंप्लीट होने वाला है बच्चे, इसलिए पेशेंस रखिएगा।
तो बच्चे ध्यान सुनिएगा, आपका कितना प्रॉफिट आने वाला है, 45 लाख रुपए। ये 45 लाख रुपए आपका पता है क्या आया है, एक्सपोर्ट प्रॉफिट। अब जिस भी ईयर में आप हो उसके अकॉर्डिंग आपको डिडक्शन मिल जाएगा। सर हम अगर पहले 5 साल में हैं बेटा, अगर पहले 5 साल में तो 45 लाख का 100% पूरा पूरा 45 लाख मिल जाएगा। सर अगर 5 साल में नहीं है बेटा, अगर अगले 5 साल में होगे तो 45 लाख का फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट पता है कितना होगा, बाईस लाख पचास हज़ार रुपये आपको बाईस लाख पचास हज़ार का डिडक्शन मिल जाएगा। अब बेटा ध्यान सुनना, इसमें दो अलग अलग क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है 2014 में अगर आप बने थे, अगर बेटा आप 2014 में बने हो तो अभी आपका 10वां साल चल रहा होगा। अगर 10वां साल चल रहा है ना तो आपको बाईस लाख पचास हज़ार रुपये एग्जेम्प्ट रहेगा। अच्छा अगर पहले 5 साल के अंदर ही हो तो आपको पूरा का पूरा 45 लाख क्या हो जाएगा एग्जेम्प्ट, जो कि अगला क्वेश्चन है। आप 2018 में बने हो, ये 2018 की जगह आप 2019 ध्यान रखिएगा, 14 की जगह 15 कर लीजिएगा और ये 22-23 की जगह 23-24 कर लीजिएगा। तो बेटा अगर अपन 2019 में बने होंगे तो अपन का पहले 5 साल के अंदर होंगे और जिसमें अपन को 100% मिल जाएगा। अच्छा ध्यान सुनना, टोटल इस कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो 80 लाख है। 80 लाख में से ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट ये बात है, 80 लाख में से या तो 45 लाख अगर पहले 5 साल में हो तो 45 लाख, या अगले 5 साल में हो तो बाईस लाख पचास हजार, जो भी एग्जेम्प्ट है वो इसमें से एग्जेम्प्ट है। मतलब 80 लाख में से अगर मैं 45 हटा देता हूं तो कितने बच जाएंगे बेटा, 35 लाख रुपए, वो 35 लाख रुपए टैक्सेबल है। या फिर अगर मैं अगले वाले 5 साल में हूं तो 80 लाख में से पता है मैं बाईस लाख पचास हजार हटा दूंगा, जैसे ही मैं बाईस लाख पचास हज़ार हटा दूंगा तो 57.5 लाख बचेगा, वो क्या हो जाएगा, टैक्सेबल। तो भैया आई होप मैंने आज बहुत आ, ये वाला चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऐसा तो था नहीं, लेकिन आपका टाइम वेस्ट ना हो, ताकि आप अगली बार जब भी आपको ये टॉपिक करना हो, मेरी बस ये सेशन आके देखेगा, 1 घंटे का सेशन है जिसको भी आप 1.5, 1.75 पे देखेगा और आपको एक ही बार में ये टॉपिक क्लियर हो जाएगा। Thank you so much, tata bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, टेक केयर, खुश रहिए। अगर आपको सारी चीज़ें याद हो जाती हैं तो भैया लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। Thank you so much, tata bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, खुश रहिए।
इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकॉन को हिट करें। साथ ही लाइक और शेयर करना ना भूलें। APT एजुकेटिंग इंडिया।